तेज हर्याना पर आप सभी का स्वागत है मौसम अपडेट लेकर हाज रहूं हर्याना में 3 जुलाई तक खराब रहने के असार है मौसम के मानसुनी हवाएं आगे बढ़ने लगी है 11 जिलों में कल गरत चमक के साथ बारिश हो सकती है ये 11 जिले कौन कौन से आपको पूरी जानकारी देंगे मौसम अपडेट के लिए आपने अगर अभी तक भी तेज रहना को सबस्क्राइब नहीं किया तो जरूर कीजेगा फेस्बुक पेज पर भी फॉलो करें बिशन गर्मी और उमस से जूज रहे हर्याना में मानसून का अगमन किसी भी वक्त हो सकता है बुद्वा रात से ही मौसम करवट बदल लेगा तीन जुलाई तक लगातार बारिश होने की संभावना आए अगले तीन दिन दोर जुलाई तक गरम और चमक के साथ साथ में भी बरसेंगे कल यानी गुरुवार 30 जून को परदेश के ग्यारा जिलों में जिसमें पंचकुला, अबाला, यमननगर, कुरक्षेतर, करनाल, गुरुगराम, मेवात, पलवन, फ्रिदबाद, सोनी पत्व पानी पत्व में 30 से 40 किलोमेटर परती घंटा की रिवतार से तेज हवाओं के साथ भारी बारिश का अलट जारी किया गया है बाकी जिलों में मौसम विभाग ने तेज हवाओं के साथ अंधर का लट जारी किया है कई जिलों में मंगलवार की रासे ही मौसमें बदलाव शुरू हो गया था जबकि अधिकास जिलों में आज रात तक मौसमें परिवर्तन होने की पूरी संभावना बन गई है पूरे राजे में अगले 24 घंटों के अंदर मानसून का सर दिखाई देगा और एक जुलाई को नो जिलों में भारी बारिश होगी हिसार विभानी चर्खिदाद्री मेहंदरगड रिवाडी गुरुग्राम मेवाद पलवल फृदबाद में तीस से चालिस जो की प्रती घंटा किलोमेटर की रफतार से हवाई और भारी बारिश का लट मौसम विभाग ने पहले से जारी किया है हिसार स्थित चौधरी चरण सिंग हर्याना क्रीशी विश्वडाले के मौसम विभाग की माने तो हर्याना में 22 जून के बाद से लगातार पस्चमी हवाओं के चलने के कारण मौसम खुश पर गर्म रहा है जिससे दिन के तामान के साथ साथ रात के तामान में बढ़ोतरी हुई है कई जिलों में अधिक्तम तामान 45 टिगरी तो 29 तामान 29 टिगरी सेल्सेस तक पहुँच गया इस दुरान वातावरन में आदरता की मातरा भी दिक दर्श की गई है राजस्तान के उपर एक साइकलोनिक सर्कूलेशन बनने से हवाव में बदलाव पच्चमी से पुर्वी तक होने से वातावरन में नमी की अधिक्ता हो गई है इससे मौसम में बदलाव की संभावना बन रही है इसी दोरान बंगाल की खाड़ी की तरफ से मानसुनी हवाएं आगे बढ़ने की पूरी संभावना है इसके चलते हर्याना में 29 जून को रात को बारिश की कतिवदियां शुरू हो जाने की पूरी संभावना बनी हुई है मौसम विभाग के अंसार राजे में 30 जून से 2 जूलाई के बीच हवाओं में गरच चमक के साथ जादतर शेत्रों में बारिश होने की संभावना है कुछ एकस्तानों पर तेज बारिश होने की भी संभावना है हर्याना की कई जूलों में मंगलवार की रात ही मौसम में बदलाव देखा गया था रिवाड़ी में 30 मिन तक तेज बारिश के असपास से जूलों में बंदबादी हुई है अबाला असपास के अलाकों में बादल चाय हुए है और कई जिलों में मौसम के बदलाव के बाद अधिक्तम तामान में गिरावट दर्श की गई है पिछले साल 13 जुलाई को आया था इस साल 1 जुलाई को ही आगमन हो रहा है मानसुन का बगाल की खाड़ी से चलने वाली हवाई परदेश में परवेश करेगी जिस से बारिश आएगी तो एक अच्छी खबर किसानों के लिए यहाँ है कि हर्याना में 3 जुलाई तक खराब मौसम रहेगा मानसुनी हवाई आगे बढ़ने लगेगी 11 जिलों में जो बारिश हो सकती है वो जिले कौन कौन से है पंचकुला, अमाला, यवननगर, कुशेतर, कनाल, गुरुगराम, मिवाद, पलवल, फृदबाद, सोनीपत, पानीपत है जहां पर बारिश हो सकती है एक जुलाई को जहां हो सकती है वो नो जिले है जिसमें हिसार, बिवानी, चर्कीदादरी, मेंदरगड, रिवाडी, गुरुगराम, मिवाद, पलवल, फृदबाद है जहां पर भी बारिश की पूरी-पूरी संभावना बन रही है फिलहाल मौसम अपडेट में इतना ही तेज हरेनब पर लगातार हर अपडेट तक पहुंचने के लिए आपको करना है चैनल को सबस्क्राइब अगर फेस्बुक पर है तो हमें आप फॉलो कर लीजे बहुत बहुत शुक्रिया